नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Drishti Teaching Exams में। आज हम लोग UGC-NET JRF के प्रथम प्रश्न पत्र में ही शिक्षण अभिवृत्ति के एक महत्वपूर्ण बिंदु को लेकर बात करेंगे, जिसमें शिक्षण की अवस्थाएं कह लीजिए या शिक्षण की क्रियाएं कह लीजिए, आप अवस्थाएं भी कह सकते हैं, शिक्षण की अवस्थाएं या शिक्षण की क्रियाएं, उनके बारे में। देखिए, शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों को विद्यालय में जो अधिगम कार्य कराया जाता है, उस अधिगम कार्य में विभिन्न क्रियाएं शामिल होती हैं। तो शिक्षण में इन क्रियाओं की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। और जब शिक्षण में इन क्रियाओं की भूमिका महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस परीक्षा के बाद ऐसा भी हो सकता है कि हम जो सहायक प्राध्यापक बनना चाहते हैं वो सहायक प्राध्यापक बनेंगे, जो पहले शोधार्थी बनना चाहते हैं, पहले शोध कार्य करना चाहते हैं, वो पहले शोध कार्य करेंगे, उसके बाद में वो सहायक प्राध्यापक के रूप में अपनी सेवाएं देंगे। तो इन क्रियाओं के बारे में जानना आवश्यक हो जाता है। तो शिक्षण की जो ये अवस्थाएं हैं या ये क्रियाएं हैं, इसके अंतर्गत तीन सोपान शामिल हैं, आप कह लीजिए तीन चरण शामिल होते हैं। आप एक को कह सकते हैं पूर्व तत्परता अवस्था, पूर्व तत्परता अवस्था जो प्री एक्टिव फेज होता है, पूर्व तत्परता अवस्था या प्री एक्टिव फेज, या आप ये कह सकते हैं इसको क्रिया पूर्व अवस्था, क्रिया से पहले की अवस्था, कि अधिगम कार्य कराने के लिए विद्यार्थियों को जो क्रिया की जानी है उससे पहले की अवस्था है। कक्षा में शिक्षक अभी पहुंचे नहीं है, कक्षा में पहुंचने से पहले की अवस्था है, ये कह लीजिए। तो पूर्व तत्परता अवस्था या क्रिया पूर्व अवस्था आप कह लीजिए, प्री एक्टिव फेज। दूसरा होता है अंतःक्रिया अवस्था, अंतःक्रिया अवस्था या आप कह सकते हैं इंटरैक्टिव फेज, इंटरैक्टिव फेज या आप ये कह सकते हैं परस्पर क्रियात्मक अवस्था, ये भी आप कह सकते हैं इसको। फिर तीसरा जो होता है वो क्रिया बाद की अवस्था, या आप कह सकते हैं तत्परता के बाद की अवस्था, तत्परता के बाद की अवस्था, अर्थात आप कहेंगे पोस्ट एक्टिव फेज, पोस्ट एक्टिव फ़ेज़। तो एक प्री एक्टिव फ़ेज़ है, एक इंटरएक्टिव फ़ेज़ है, एक पोस्ट एक्टिव फ़ेज़ है। बहुत सरल शब्दों में समझेंगे तो आप ये कह लेंगे कि शिक्षक के कक्षा में पहुँचने से पहले की अवस्था है, ये कक्षा के दौरान की अवस्था है, ये कक्षा के बाद की अवस्था है। यहाँ पढ़ाना शुरू नहीं किया है, कक्षा में शिक्षक नहीं पहुँचे हैं, पाठ्यक्रम शुरू नहीं हुआ है, कक्षाएँ आरंभ नहीं हुई हैं। कक्षाओं में जाने से पहले जितने कार्य किए जाते हैं वो क्रिया पूर्व अवस्था है या पूर्व तत्परता अवस्था है, प्री एक्टिव फ़ेज़ है। कक्षा के दौरान यानी कि शिक्षण अधिगम की जो प्रक्रिया है उसके दौरान जो क्रियाएँ की जाती हैं, जो गतिविधियाँ उसमें शामिल होती हैं, उसको हम अंतःक्रिया अवस्था कहते हैं या आप कह सकते हैं परस्पर क्रियात्मक अवस्था, इंटरैक्टिव फ़ेज़। फिर यह है तीसरा है तत्परता के बाद की अवस्था या क्रिया के बाद की अवस्था, यानी कि जब शिक्षण कार्य पूरा हो चुका है, यानी कि इसका सीधा संबंध किससे हो जाएगा, मूल्यांकन से इसका सीधा संबंध हो जाएगा। तो हम एक एक करके तीनों के बारे में जान लेते हैं। पहले बात कर लेते हैं पूर्व तत्परता अवस्था। पूर्व तत्परता अवस्था या आप कहें प्री एक्टिव फ़ेज़। अब देखिए, पूर्व तत्परता अवस्था कोई क्रिया होने से पहले की अवस्था। मैंने कहा शिक्षक ने कक्षा में पहुंचकर शिक्षण कार्य अभी आरंभ नहीं किया है, उससे पहले की अवस्था है ये, शिक्षण कार्य शुरू होने से पहले की अवस्था है। तो इस अवस्था में शिक्षण कार्य से संबंधित जितने भी नियोजन की बात है, जितनी भी प्लानिंग की बात है, वो सारे बिंदु इसमें शामिल किए जाएँगे। एक कक्षा में शिक्षक जब पहुँचते हैं तो मैंने कई बार आपसे ये कहा है कि शिक्षक के अपने कुछ उद्देश्य होते हैं, विद्यार्थियों के अपने उद्देश्य होते हैं। तो कक्षा में जाने से पहले जब आप किसी परीक्षा में जाते हैं, आप किसी कोर्स को करना शुरू करते हैं, आप कोई पाठ्यक्रम पढ़ना शुरू करते हैं, तो आपकी कुछ प्लानिंग होती है, आपका कुछ नियोजन होता है। ऐसे ही शिक्षक के भी कुछ प्लानिंग होती है। तो कक्षा में जाने से पहले की शिक्षक जितनी प्लानिंग करते हैं वो सारी प्री एक्टिव फ़ेज़ में शामिल होती है, यानी कि इसके अंदर कुछ बिंदु आ जाएँगे। जैसे हम क्या कह सकते हैं कि शिक्षण के उद्देश्यों का निर्धारण करना, क्या कह सकते हैं आप, शिक्षण के उद्देश्यों का निर्धारण करना। अब यहाँ जो शिक्षण के उद्देश्य हैं उसमें केंद्र में तो रहेंगे विद्यार्थी ही, कि भाई शिक्षण के इस मेरे शिक्षण के उद्देश्य क्या है। शिक्षक का प्रमुख उद्देश्य यही होता है कि मेरे विद्यार्थी अपने उद्देश्यों में सफल हो जाएँ, अपने उद्देश्यों की प्राप्ति कर लें। लेकिन फिर भी जो हम कहते हैं शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य ही है वो क्या है कि भाई व्यवहार में स्थायी परिवर्तन आना चाहिए। वो जो साक्षर है शिक्षित नहीं है वाली बात हमने की थी, आपको कक्षा में याद आएगा। तो शिक्षण के जो उद्देश्य हैं उन शिक्षण के उद्देश्यों का निर्धारण शिक्षक कक्षा में शिक्षण कार्य आरंभ करने से पहले कर लेते हैं।
दूसरा आप क्या कहेंगे, दूसरा इसमें क्या होता है कि जो पाठ्यक्रम है या पाठ्य वस्तु है उसका निर्धारण करना। दूसरा आप क्या कह सकते हैं सोपान इसमें शामिल है, पाठ्यक्रम या आप कह सकते हैं पाठ्य वस्तु निर्धारण करना। एक सहज ही आपके मन में एक महत्वपूर्ण बिंदु यह आ जाएगा, आपके विचारों का अब तो इतना विकास हुआ ही होगा कि शिक्षण विधि, कि भाई किस शिक्षण विधि से शिक्षक इस कक्षा में शिक्षण कार्य अपना पूरा कराएंगे, संपादित करेंगे। तो वो जो शिक्षण विधि है उस शिक्षण विधि का नियोजन करना, एक से अधिक भी हो सकती है तो हम कह सकते हैं शिक्षण विधियों का नियोजन करना, वो भी किसमें, प्रीएक्टिव फेज में शामिल होगा। शिक्षण विधियों का नियोजन करना। अब जब तत्परता के बाद की अवस्था आएगी, यानी कि जिसका संबंध मूल्यांकन से होगा, जब विद्यार्थी का मूल्यांकन होगा, कक्षा की प्रगति पता चलेगी, तो शिक्षण विधि का भी तो मूल्यांकन होगा, शिक्षक का भी तो मूल्यांकन होगा। तो कक्षा में जाने से पहले शिक्षक शिक्षण विधि का नियोजन कर लेते हैं, शिक्षण विधियों का नियोजन कर लेते हैं। बात समझ आई होगी यहां तक की। एक आप सहज ही ये कह पाएंगे अब एक बिंदु कि प्रस्तुतिकरण के लिए क्रमबद्ध व्यवस्था करना, क्योंकि शिक्षक के लिए क्या आवश्यक है कि वो पाठ्यक्रम को इस प्रकार प्रस्तुत करें कि उस विषय वस्तु से विद्यार्थी जुड़ जाएं। जब विद्यार्थी उस विषय वस्तु से जुड़ेंगे तो विद्यार्थी वास्तविक अधिगम कर पाएंगे। बात समझ आ रही है? तो इसके लिए आवश्यक क्या होता है, जैसे हमने सिद्धांत पढ़ते समय बात की थी, शिक्षण के सिद्धांतों में भी, सामान्य सिद्धांतों में, कि शिक्षक क्या करेंगे, जो पाठ्य वस्तु है, जो पाठ्यक्रम है, उसका इकाइयों में विभाजन करेंगे और हर इकाई के मध्य तालमेल स्थापित करेंगे। तो शिक्षक अपने स्तर पर कक्षा में जाने से पहले ये सारा कार्य पूरा कर लेते हैं, इसलिए वो किस में आता है, वो प्री एक्टिव फेज में आता है। तो आप क्या कह सकते हैं कि प्रस्तुतिकरण के लिए क्रमबद्ध व्यवस्था करना, प्रस्तुतिकरण के लिए व्यवस्था करना। बात समझ पाए? यानी कि जो पाठ्यक्रम है उसको इकाइयों में विभाजित करना और हर इकाई के मध्य यथासंभव जितना संभव हो सके उतना तालमेल स्थापित करना।
बात समझ आ रही है यहां तक की? फिर आप पाएंगे कई बार ऐसा होता है कि कोई विशेष पाठ्य वस्तु या प्रकरण ऐसा हो जिसके लिए शिक्षक को कोई अलग से कोई विशेष युक्ति का विकास करने की आवश्यकता होती है, कोई ऐसी टैक्टिक, कोई ऐसा उपाय शिक्षक को निकालना हो जिससे विद्यार्थियों को चीजें आसानी से समझ में आ जाएं, तो वो भी कहाँ आएगा? वो भी प्री एक्टिव फेज में ही शामिल होगा। क्या कह सकते हैं कि किसी विशेष पाठ्य वस्तु या प्रकरण के लिए युक्तियों का विकास करना, किसी विशेष पाठ्य वस्तु या प्रकरण युक्तियों का विकास करना किसमें शामिल होगा? प्री एक्टिव फेज में ही शामिल होगा, क्रिया पूर्व अवस्था में ही शामिल होगा। एक और महत्वपूर्ण बिंदु इसमें क्या होगा कि जैसे शिक्षण कार्य शुरू होगा उससे पहले पहले तक ही क्या हो जाएगा कि जो मूल्यांकन की पद्धति है उस मूल्यांकन की पद्धति का निर्धारण करना कि मूल्यांकन किस प्रकार का किया जाएगा, कौन सा मूल्यांकन होगा। तो हम प्री एक्टिव फेज में ही, क्रिया पूर्व अवस्था में ही या पूर्व तत्परता अवस्था में ही एक बिंदु कौन सा शामिल करते हैं कि मूल्यांकन की पद्धतियों का निर्धारण करना। एक अंतिम बिंदु आप ये नोट कर लेंगे, मूल्यांकन की पद्धतियों या विधियों का निर्धारण करना, निर्धारण करना। और भी बिंदु हो सकते हैं जो आपके मन में आए, आपके विचार यहाँ तक विकसित हुए होंगे अब तक कि भाई ये भी तो शिक्षक कक्षा में आने से पहले ही करते हैं। आप जब स्वयं को एक शिक्षक की भांति रखकर देखेंगे, स्वयं को शिक्षक के स्थान पर रखकर देखेंगे, तो आप पाएंगे कि आप सहज ही कुछ बिंदु खोज पाएंगे। जैसे हमने अच्छे शिक्षक की विशेषताओं में बात की थी कक्षा में, तो आप स्वयं वो तो बहुत सारे बिंदु अब शामिल हो सकते हैं। तो ये सारे बिंदु जो शिक्षण कार्य आरंभ होने से पहले शिक्षक करते हैं, किसमें शामिल होते हैं? पूर्व तत्परता अवस्था में शामिल होते हैं, या आप कह सकते हैं क्रिया पूर्व अवस्था में शामिल होते हैं, प्री एक्टिव फेज में शामिल होते हैं। अगला बिंदु अंतःक्रिया अवस्था। अंतःक्रिया अवस्था, इंटरैक्टिव फेज या परस्पर क्रियात्मक अवस्था भी आप इसको कह सकते हैं। यानी कि जब शिक्षक द्वारा कक्षा में शिक्षण कार्य कराया जा रहा हो, सरल है इतनी बात, यानी कि शिक्षण की इस अवस्था में जो समस्त कार्य हैं या आप कहें जो समस्त गतिविधियां हैं जो प्रत्यक्षतः शिक्षक और विद्यार्थियों के मध्य होती हैं। शिक्षक कोई बात, कोई विचार, कोई सिद्धांत, कोई तथ्य विद्यार्थियों को प्रेषित करते हैं, विद्यार्थियों के साथ में साझा करते हैं, तो वो सारे वो सारे बिंदु, वो सारी गतिविधियां जो शिक्षक विद्यार्थी के मध्य संप्रेषित होती हैं, संचारित होती हैं, वो सारे बिंदु इसमें शामिल होते हैं। वो सारे प्रकरण जितने भी कक्षा के दौरान सारी घटनाएं जो भी घटित होती हैं वो सारी इसमें शामिल होती हैं, वो सभी इसी अवस्था का अंग होती हैं। जैसे आप कहें कुछ बिंदु इसमें क्या होंगे, जैसे विद्यार्थियों की अधिगम संबंधी कोई त्रुटि है तो विद्यार्थी क्या करेंगे, अधिगम में कोई कठिनाई आ रही है, कोई बिंदु समझ में नहीं आया तो शिक्षक से कहेंगे, शिक्षक से कहेंगे कि ये बात समझ में नहीं आई। अर्थात यदि अधिगम में कोई कठिनाई है तो शिक्षक उसका निदान करेंगे, यदि कोई त्रुटि है उसका उपचार शिक्षक करेंगे। तो इसमें एक बिंदु क्या शामिल हो जाएगा, विद्यार्थियों का निदान, विद्यार्थियों का निदान सहज ही आप कह पाएंगे। क्या शामिल हो जाएगा, विद्यार्थियों का निदान। अच्छा, जब शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य, हमने जब शुरुआत में कक्षाएं आरंभ की थी तो हमने बात की थी कि सबसे महत्वपूर्ण बिंदु क्या है, शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य प्रत्यक्ष वार्तालाप का होना। जब प्रत्यक्ष वार्तालाप होगा अर्थात विचारों का आदान प्रदान होगा, क्रिया एवं प्रतिक्रिया होगी, तो इसमें दूसरा बिंदु क्या शामिल हो जाएगा, क्रिया एवं प्रतिक्रिया। मान लीजिए शिक्षक ने किसी बात को समझाने के लिए किसी उद्दीपक का चयन किया है, तो स्टिमुलस का प्रयोग किया है शिक्षक ने। शिक्षक मानव अंगों के बारे में समझा रहे हैं तो उन्होंने एक ढांचा ले लिया है, उसके द्वारा समझा रहे हैं, तो वो उद्दीपक हो गया। तो उद्दीपकों का चयन भी इसमें शामिल हो जाएगा, उद्दीपकों का प्रस्तुतिकरण भी इसमें शामिल हो जाएगा। जो शिक्षक को युक्तियां शिक्षक द्वारा विकसित की गई है किसी विशेष पाठ्य वस्तु को समझाने के लिए, किसी विशेष प्रकरण को समझाने के लिए, तो उन युक्तियों का प्रयोग हो जाएगा। यदि कक्षा के चर्चा के दौरान लगता है इस युक्ति का, इस टैक्टिक का, इस उपाय का विस्तार करना है, तो युक्तियों का विस्तार भी इसमें शामिल हो जाएगा सहजता के साथ। यानी कि कक्षा के दौरान जब शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया चल रही है उसमें विद्यार्थियों का कोई बिंदु है जो पुनः बताने की आवश्यकता है, विद्यार्थियों का कोई प्रश्न है, कोई जिज्ञासा है, उनकी अधिगम संबंधी कोई कठिनाई है, वो सारी गतिविधियां, वो सारा संचार, पूरे वार्तालाप को हम किसमें शामिल करेंगे, अंतःक्रियात्मक अवस्था में शामिल करेंगे, हम इंटरैक्टिव फेज में शामिल करेंगे। हम क्या कह सकते हैं, एक बिंदु कक्षा के आकार प्रकार की अनुभूतियां, क्या कह सकते हैं एक बिंदु, कक्षा के आकार प्रकार की अनुभूतियां। कक्षा के दौरान चीजें चल रही हैं तो सारे बिंदु किसमें शामिल होंगे? इंटरैक्टिव फेज में शामिल होंगे। बात समझ में आई होगी आसानी से। तीसरा और अंतिम बिंदु जिसके बारे में हमने बात की कि तत्परता के बाद की अवस्था, तत्परता के बाद की अवस्था, पोस्ट एक्टिव फेज के बारे में यह बात है। आप कह लीजिए क्रिया बाद की अवस्था, शिक्षण कार्य होने के बाद की अवस्था। तो इस अवस्था का संबंध किससे हो जाएगा? सीधा सीधा आप कहेंगे इस अवस्था का सीधा संबंध मूल्यांकन से होता है। तो मूल्यांकन से पता चलेगा कि शिक्षण के जो उद्देश्य थे, जो हमने कहा था कि पूर्व तत्परता अवस्था में जिनका निर्धारण किया गया था, शिक्षण के उद्देश्यों का निर्धारण किया गया था पूर्व तत्परता अवस्था में, प्री एक्टिव फेज में, तो वो जो उद्देश्य निर्धारित किए गए थे उन उद्देश्यों की कितनी प्राप्ति हुई है, उन उद्देश्यों की प्राप्ति किस मात्रा में हुई है, किस हद तक वो शिक्षण के उद्देश्य हासिल किए गए हैं या प्राप्त किए गए हैं, ये हमें किससे पता चलेगा? ये हमें मूल्यांकन से ही पता चलेगा। बात समझ आ रही है? मात्रात्मक अंतर हो सकता है कि इतने उद्देश्य निर्धारित थे या ये उद्देश्य पूर्ण रूप से सफल नहीं हुआ, ये प्राप्त नहीं हुआ है। कभी भी कोई भी असफलता ये तो नहीं होता कि पूर्ण रूप से असफलता है। कोई विद्यार्थी यदि मनवांछित परिणाम नहीं प्राप्त करता है तो इसका अर्थ ये तो नहीं है कि वो पूर्ण रूप से असफल है। उसने कुछ तो अधिगम किया है, उसने कुछ तो सीखा है। एक विद्यार्थी मान लीजिए साठ प्रतिशत अंक लाता है, एक विद्यार्थी पचपन प्रतिशत अंक लाता है, एक विद्यार्थी तीस प्रतिशत अंक लाता है। तो हमारी व्यवस्था में क्या है, तीस प्रतिशत अंक लाया तो वो असफल हो गया, लेकिन वो तीस प्रतिशत तो उसकी सफलता है ना, यानी कि पूर्ण रूप से तो वो असफल नहीं हुआ है, ऐसा तो नहीं होगा। और ना ही जो सफल हुआ है जिसके साठ प्रतिशत हैं, प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण है, वो भी तो पूर्ण रूप से सफल नहीं है, वो भी पूर्ण रूप से सफल नहीं है। तो किस मात्रा में शिक्षण के उद्देश्य प्राप्त हुए हैं वो पता चलेगा मूल्यांकन से। और जिस मात्रा की या जितने हम ये कहें जिस हद तक वो प्राप्त हो गए, उसके आगे की जो चीज थी वो उद्देश्य क्यों नहीं प्राप्त हुए, उसको लेकर कार्य होंगे। तो कैसे होंगे? मूल्यांकन के पश्चात होंगे। अर्थात तत्परता के बाद की अवस्था में हम जो कुछ बिंदु कहें या सोपान कहें वो क्या शामिल हो जाएंगे कि शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति, शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति, कि जो शिक्षण के तत्परता पूर्व की जो अवस्था थी, प्री एक्टिव फेज, उसमें जो शिक्षण के उद्देश्य निर्धारित किए गए थे उन उद्देश्यों में से कितने उद्देश्य प्राप्त हुए हैं, जो पूर्ण रूप से प्राप्त नहीं हुए वो किस हद तक, किस सीमा तक प्राप्त हुए हैं, कितना प्रतिशत उद्देश्य प्राप्त हुए हैं, ये सारे बिंदु स्पष्ट हुआ। अब हमने शुरुआत में ही बात की कि इस अवस्था का जो संबंध है वो किससे है, मूल्यांकन से है, अर्थात समुचित मूल्यांकन विधियों का चयन, विधियों का चयन, ये बिंदु सहज ही आप कहेंगे तत्परता के बाद की अवस्था में है। फिर मूल्यांकन से ही पता चलेगा कि विद्यार्थियों के व्यवहार में कितना परिवर्तन आया है, शिक्षण विधि कितनी सफल है, किस शिक्षण विधि में कितने संशोधन की आवश्यकता है। शिक्षक के व्यवहार को लेकर भी शिक्षण द्वारा यानी कि जो व्यवहार में परिवर्तन आना है, जो शिक्षा का उद्देश्य है प्रमुख, स्थायी परिवर्तन लाना व्यवहार में, उसको देखा जाएगा। तो यानी कि शिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन पता किससे चलेगा, मूल्यांकन से पता चलेगा। शिक्षण की किस अवस्था में पता चलेगा, तो तत्परता के बाद की अवस्था में, पोस्ट एक्टिव फेज में पता चलेगा। तो क्या कह सकते हैं एक बिंदु कि शिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन, शिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन, जो व्यवहार में परिवर्तन हुआ है कितना हुआ है, कितना वांछित था, कितना सोचा गया था, कितना नहीं हुआ है, कक्षा की प्रगति कितनी हुई है, वो सारी चीजें किससे पता चलेंगी, मूल्यांकन से पता चलेंगी। अर्थात आप यह भी कह सकते हैं कि मूल्यांकन के आधार पर ही शिक्षण की जो विभिन्न क्रियाएं हैं उनके संबंध में फिर निर्णय लिया जाता है। शिक्षक, जैसे मैंने कई बार आपसे कहा है कि मूल्यांकन अब केवल विद्यार्थी का मूल्यांकन नहीं है। पहले क्या होता था, पारंपरिक शिक्षण पद्धति में क्या था कि विद्यार्थी के मूल्यांकन में केवल शिक्षक शामिल होते थे और वो मूल्यांकन केवल विद्यार्थी का मूल्यांकन होता था। जब हम आधुनिक परिवेश की बात करते हैं तो इस आधुनिक परिवेश में एक तो विद्यार्थी के मूल्यांकन में केवल शिक्षक शामिल नहीं है, अब उसमें विद्यार्थी के मूल्यांकन में शिक्षक के साथ साथ विद्यार्थी के अभिभावक शामिल हैं, विद्यार्थी के जो मित्र मंडली है उसके जो साथी समूह है वो शामिल हैं, और कई आप कह सकते हैं कुछ हद तक समाज भी शामिल है।
आस पड़ोस भी शामिल है, रिश्तेदार नातेदार भी शामिल है। बात समझ आ रही है? और ये जो मूल्यांकन है, ये मूल्यांकन शिक्षक का भी है। शिक्षक द्वारा निर्धारित की गई जो शिक्षण विधियां हैं, शिक्षण पद्धतियां हैं, उनका भी मूल्यांकन है कि किस शिक्षण विधि से शिक्षण कार्य संपादित कराने के उपरांत कितना व्यवहार परिवर्तन हुआ है, विद्यार्थियों की कितनी प्रगति हुई है, कक्षा की प्रगति का स्तर कैसा है। तो आप ये भी कह सकते हैं कि मूल्यांकन के आधार पर शिक्षण की विभिन्न क्रियाओं के संबंध में निर्णय लिया जाता है। क्या कह सकते हैं? मूल्यांकन के आधार पर विभिन्न क्रियाओं के संदर्भ में निर्णय, संदर्भ में निर्णय। जैसे इसमें जो शिक्षण विधि है वो भी शामिल हो जाएंगी। बात समझ आई होगी यहां तक की आसानी के साथ में। तो ये शिक्षण की अवस्थाएं हैं या आप कह लीजिए क्रियाएं हैं, यानी कि शिक्षक के द्वारा विद्यार्थियों को विद्यालय में कक्षा में जो विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से अधिगम कार्य पूर्ण कराया जाता है वो सारी गतिविधियां इन तीन सोपानों में शामिल होती हैं। एक हमने बात की क्रिया पूर्व अवस्था, प्री एक्टिव फेज, या आप कह लेंगे उसको पूर्व तत्परता अवस्था। दूसरी हमने बात की अंतःक्रिया अवस्था, या आप कह लेंगे परस्पर क्रियात्मक अवस्था है। तीसरा और अंतिम हमने बात की तत्परता के बाद की अवस्था या क्रिया के बाद की अवस्था, पोस्ट एक्टिव फेज को लेकर। बात समझ पाए? प्री एक्टिव फेज में क्या होता है, शिक्षण कार्य शुरू होने से पहले जितने नियोजन होते हैं वो शामिल होते हैं। इंटरएक्टिव फेज में शिक्षण के दौरान, शिक्षण कार्य के दौरान जितनी भी गतिविधियां होती हैं वो शामिल होती हैं। और पोस्ट एक्टिव फेज में शिक्षण कार्य के बाद में जितने भी बिंदु होते हैं वो सारे शामिल होते हैं। तो सीधा सा आप कह सकते हैं पोस्ट एक्टिव फेज का संबंध मूल्यांकन से होता है। बिंदु स्पष्ट हुआ? मुझे उम्मीद है कि आज की ये चर्चा, आज की ये कक्षा आपके लिए ज्ञानवर्धक रही होगी, कुछ नया आपने अवश्य ही सीखा होगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे किसी अगली क्लास में किसी अगले बिंदु के साथ। Till then bye bye, have a nice day.